Hey guys, what's up, स्वागत है आपका मेरे शाह Cool Tech Everything में। तो आज हम बात करने वाले हैं फ्लैश के सीजन 8 एपिसोड 19 के बारे में, या फिर otherwise entitled as negative part 1। तो ये मेरी कंप्लीट ब्रेकडाउन और रिकैप वीडियो होने वाली है उस एपिसोड को लेके। तो अगर तुमने अभी तक एपिसोड नहीं देखा है तो जाओ जल्दी से जाके देख लो, अमेजन प्राइम पे अवेलेबल है। तो बाद में मत बोलना कि मैंने नहीं बताया कि अमेजन प्राइम पे आया है या नहीं आया। मैंने वहीं से देखा है तो तुम भी वहीं से जाके देख सकते हो। और ये एपिसोड लिटरली बहुत बहुत ज़्यादा बढ़िया था, क्योंकि इसके अंदर रिवर्स फ्लैश की इन्वॉल्वमेंट थी और वो बहुत ज़्यादा। और साथ ही साथ अगर तुम एनिमे में इंटरेस्टेड हो तो मेरा दूसरा चैनल जाके सब्सक्राइब कर लो, मैं डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक दे दूंगा और मेरे फीचर चैनल्स में भी वो है, तो जाओ जल्दी से जाके सब्सक्राइब कर लो उसको भी अगर देखना चाहते हो तो तुम्हारी चॉइस है। तो विद अ फेयर स्पॉइलर वार्निंग और without any further ado video को स्टार्ट करते हैं। तो एपिसोड स्टार्ट होता है सेंट्रल सिटी 2049 से और हमें यहाँ पे दिखते हैं बार्ट और नोरा, और नोरा और बार्ट गेम्स खेल रहे होते हैं, जबकि बार्ट को पढ़ाई करनी चाहिए क्योंकि उसके मिड टर्म्स आ रहे हैं। नोरा उसको समझाती है बट वो कहता है कि तुम गेम पे कॉन्सेंट्रेट करो। और इतने में ही उनकी मॉम आयरिस का कॉल आ जाता है और बार्ट ऐसे दिखाता है कि वो स्टडीज़ कर रहा था पूरी रात, बट आयरिस को पता है। बट सडनली आयरिस गायब हो जाती है और 2022 की आयरिस वहाँ पे पहुँच जाती है, जिसके बाद वो बताती है कि उसके साथ अभी तक क्या क्या हुआ है और वो कौन से डायमेंशन में। जिसके बाद नोरा उसे 2022 में ले जाने की कोशिश करती है बट वो फेल हो जाती है क्योंकि डियॉन ने एक टेम्परल एनर्जी की वॉल खींची हुई है जिसकी वजह से वो टाइम ट्रैवल नहीं कर सकती है, बट नोरा कर सकती है। उसके बाद हमें दिखती है मीना डायवन, और यहाँ पे बेरी मीना डायवन को एक नया सूट देता है जो कि चेस्टर ने डिज़ाइन किया है और वो कहती है मुझे इस सूट की क्या ज़रूरत है, बट बेरी कहता है ये हमारे वाइटल और बॉडी की इंपॉर्टेंट चीज़ें मेजर कर सकता है और अगर तुम नेगेटिव स्पीड फोर्स से कभी भी टारगेट हुई तो हमें पता लग जाएगा। जिसके बाद बेरी यहाँ पे मीना की ट्रेनिंग कंटिन्यू करवाता है और मीना यहाँ पे स्पीड ट्रेडमिल पे अपनी स्पीड मेजर कर रही होती है और उसकी स्पीड 1.78 मार्क पहुँच जाती है। जिसके बाद चेस्टर कहता है कि अब तुम अपनी लिमिट्स को पुश कर रही हो और वो बेरी की तरह पीछे की तरफ जाके गिर जाती है। जिसके बाद इयोबर्ट उसे कहता है कि तुम अपनी लिमिट्स को ज़्यादा पुश कर रही हो और मीना यहाँ पे गुस्से में होती है, जिससे इयोबर्ट को लगता है कि वो नेगेटिव स्पीड फोर्स से वापस से इन्फ्लुएंस हो रही है, बट नहीं, ऐसा नहीं होता है, वो मीना के अंदर का अपना एंगर होता है। जिसके बाद बेरी मीना को समझाता है कि तुम अपनी लिमिट्स को पुश नहीं करना चाहिए और वो अपनी रियल आइडेंटिटी मीना को बता देता है। उसके बाद हमें एक ग्लिम्स मिलता है लिएन you Argus facility का, जहाँ पर डियॉन और रिवर्स फ्लैश बात कर रहे हैं और डियॉन उसे बोलता है कि तुम्हारी डेस्टिनी को हमें फुलफिल करना पड़ेगा और रिवर्स फ्लैश कहता है कि मेरी डेस्टिनी को फुलफिल करने की कॉस्ट क्या होगी और वो कहता है कि तुम्हें मरना होगा। तो डियॉन उसे मार देता है, जिसके बाद बेरी को पता लगता है और वो टीम को बताता है। जिसके बाद हमें दिखती है सिसील और जो की बातचीत, और सिसील यहाँ पे जो को बताती है कि वो पेट्रोलिंग कर रही है रातों को जाके, और जो कहता है तुमने मुझसे झूठ बोला, तुमने कहा तुम लेट नाइट वर्क कर रही हो। जिसके बाद वो अपनी नई पावर्स के बारे में जो को बताती है कि वो टॉप की तरह ही लोगों को वर्टिगोज दिखा सकती है और टॉप इतने में उनके घर पहुंच जाती है और टॉप बोलती है कि तुमने मेरी पावर्स चुराई है तो वो वापस कर दो। जिसके बाद सिसील कहती है कि मुझे नहीं पता ये पावर्स मेरे अंदर कैसे आई और मैं इन्हें वापस कैसे कर सकती हूँ। उसके बाद वो अपनी एक थ्योरी को टेस्ट करने के लिए जाते हैं क्वीन के पास, जो रॉयल फ्लश गैंग की लीडर भी है। तो उसके पास जाने के बाद वो अपनी थ्योरी को टेस्ट करते हैं कि क्या सिसील साइकिक्स की पावर एब्जॉर्ब कर सकती है, मतलब जो उसकी रेंज में साइकिक्स है वो उनकी पावर एब्जॉर्ब कर सकती है।
और बिल्कुल ऐसा ही होता है, वो उसकी भी पावर्स ले लेती है और वो कहती है कि मेरे साथ क्या हो रहा है। जिसके बाद टॉप कहती है कि मेरी जस्ट एक और थ्योरी है कि तुम स्ट्रॉन्गेस्ट क्रिएचर बनती जा रही हो इस अर्थ की। उसके बाद हमें एक ग्लिम्स मिलता है 2049 का और यहाँ पर हमें दिखती है जे गेरिक की वाइफ नोरा और वो बताती है कि आयरिस पे टेस्ट करने के बाद मुझे पता लगा है कि आयरिस की जो टाइम सिकनेस वो नेगेटिव टैकियॉन्स की वजह से हो रही है, क्योंकि उसने नेगेटिव टैकियॉन्स एब्जॉर्ब कर लिए थे और वो फैलते जा रहे हैं, इसलिए उसकी टाइम सिकनेस बढ़ती जा रही है। उसके बाद हम देखते हैं कि Reverse Flash और मीना धावन बात कर रहे होते हैं कि वो अपनी लिमिट्स को पुश ना करे और वो फ्लैश के कंपैरिजन में अभी नहीं आ सकती है, तो उसे धीरे धीरे वर्क करना होगा अपनी एबिलिटीज़ पे। पर मीना बोलती है कि अगर मैं ऐसे करती रहूँगी तो मैं कभी भी सुपर हीरो नहीं बन पाऊँगी। और तभी आती है नेगेटिव फोर्सेस। ये सारी की सारी फोर्सेस नेगेटिव हैं। जिसके बाद हम देखते हैं कि वो फोर्सेस चैलेंज करती हैं Reverse Flash को मारने के लिए और वो कहती हैं कि तुम्हारी एग्जिस्टेंस ही हमें वीक बना रही है तो हम तुम्हें मार देंगे। पर मीना Reverse Flash को लेके भागने की कोशिश करती है बट डियॉन उन्हें रोक देता है। जिसके बाद डियॉन और फोर्सेस को पता लगता है कि बेरी आने वाला है और डियॉन बेरी को भी रोक देता है, बट बेरी की जो पावर्स हैं वो डियॉन और बाकी फोर्सेस से बहुत ज़्यादा हैं।
तो बेरी
अपना अल्टीमेट कार्ड यूज़ करता है और सारी फोर्सेस को इधर उधर उड़ा देता है। जिसके बाद डियॉन बोलता है कि हमें सैक्रिफाइस चाहिए ही होगा और टीम बताती है कि नोरा यहाँ पर बेरी की हेल्प के लिए आ गई है। उसके नेक्स्ट सीन में हमें दिखते हैं केटलिन और मार्क, और मार्क यहाँ पे बोलता है कि हम इस मशीन को यूज़ करके तुम्हारे अंदर फ्रॉस्ट का जो रेजिड्यू बचा है तुम्हारी सबकॉन्शियस में, हम उसको अवेक कर देंगे और उसकी वजह से तुम फ्रॉस्ट को वापस सुन सकती हो और हम उसके लिए एक बॉडी वापस ढूंढ लेंगे। जिसके बाद केटलिन कहती है कि मैं कभी भी फ्रॉस्ट को रिवाइव करने की कोशिश नहीं छोड़ूंगी जब तक मैं उसको पूरी तरह रिवाइव नहीं कर लेती, और केटलिन मशीन के अंदर चली जाती।
और
उसके बाद हम देखते हैं कि बेरी और मीना धावन एक आइडिया निकालते हैं और बेरी बोलता है कि तुम्हें अपनी पावर्स को शेयर करना होगा Reverse Flash के साथ, मतलब ईयरबर्ड के साथ, और वो उसे वही रिंग देता है जिसके अंदर उसका सूट भी है Reverse Flash वाला, और ये दोनों पावर्स को शेयर करते हैं और यहाँ पे ईयरबर्ड के पास स्पीड फोर्स की पावर्स आ जाती हैं। उसके नेक्स्ट सीन में हम देखते हैं कि डियॉन एलेग्रा और सिसिल को मारने वाला होता है बट बेरी आके उन्हें बचा लेता है। जिसके बाद फोर्सेस बेरी को बोलती हैं कि तुम अकेले हो और तुम अकेले में नहीं रह सकते, बट बेरी कहता है कि किसने कहा मैं अकेला हूँ, और बेरी मीना धावन और Reverse Flash को बुलाता है। जिसके बाद उन तीनों की उन तीनों फोर्सेस से, नेगेटिव फोर्सेस से बैटल होती है और ये बैटल काफ़ी एपिक होती है। बट बेरी कहता है कि जब तक मैं अपनी एनर्जी यूज़ करके इन्हें नहीं मिटा देता तब तक ये नहीं हारेंगे। जिसके बाद हमें दिखती है बेरी की एक एपिक रन और बेरी यहाँ पे तीनों के लिए तीन लाइटनिंग स्ट्राइक्स छोड़ता है तीनों फोर्सेस के लिए। बट इसी बीच डियॉन बोलता है sacrifice has to be made और आयरिस उनके सामने आ जाती है, मतलब अपीयर कर देता है डियॉन आयरिस को उनके सामने। और अफसोस बट बेरी की लाइटनिंग जाके आयरिस को लग जाती है और आयरिस का यहाँ पे अंत हो जाता है। वैसे मुझे नहीं लगता कि आयरिस मर गई है, बट आयरिस पार्टिकल्स के अंदर कन्वर्ट हो जाती है और Reverse Flash के अंदर वो पार्टिकल्स चले जाते हैं। जिसके बाद ईयरबर्ड Thawne वापस से Reverse Flash बन जाता है। जिसके बाद वो बेरी को thank you बोलता है और कहता है thank you for resurrection, और यहीं पे एपिसोड एंड हो जाता है। तो वीडियो एंड करने से पहले मैं एक चीज़ और बोलना चाहता हूँ कि एक गुड न्यूज़ है तुम लोगों के लिए कि एज़रा मिलर को फाइनली डीसी वालों ने फायर कर दिया, मतलब WB Studios ने एजरा मिलर को फायर कर दिया है। और हो सकता है, जस्ट हो सकता है कि ग्रांट गस्टिन को ये लोग रिप्लेस कर दे एजरा मिलर से। वैसे इसके चांसेस कम है क्योंकि Grant Gustin of Flash TV show के मेन लीड हैं, तो उन्हें ऑफकोर्स डीसी नहीं लेगा अपनी मूवीज़ के अंदर।
The Flash
बट हो सकता है हमें कोई नया एक्टर मिले जो एजरा मिलर से तो काफ़ी ज़्यादा बढ़िया हो और कम से कम एक क्रीप ना हो। तो इसके साथ मैं बहुत ज़्यादा खुश हूँ, कम से कम डीसी ने एक डिसीजन तो ठीक लिया। एजरा मिलर और एम्बर हर्ड को हटाते ही अब डीसी अलग ही ऊंचाइयों पर पहुंचने वाला है, जो कि मुझे लगता है। बट डीसी अगर मूवीज़ को गंदा बनाएगा तो ऑफकोर्स वो ऊंचाइयाँ कैसे ही छुएगा। बट इन्हें स्टोरी चेंज करनी पड़ेगी, तो हो सकता है कि the Flash शायद और डीले हो, मतलब एटलीस्ट अप्रैल या मई तक तो डीले हो ही सकती है मेरे हिसाब से। शायद फेब में आ रही है वो अगले साल। With that being said, video को यहीं पे रैप अप करेंगे। तुम्हें एपिसोड कैसा लगा, अच्छा लगा हो, बुरा लगा हो, जैसा भी लगा हो, मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बता देना। साथ ही साथ इस कमिंग मंडे से मैं the boys के सीजन 1 से लेकर सीजन 3 तक सारे रिकैप्स डालना शुरू कर दूंगा, तो वो भी देखना मत। वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब करे बिना कहीं मत जाना।
भूलना।
मैं मिलता हूँ अपनी नेक्स्ट वीडियो में। This cool tech everything and peace out.